नमस्ते, मैं स्वागत करता हूँ अभिनव Lighthouse Souls से। इस वीडियो में बात करना चाहता हूँ Nadishodhan Pranayama और ये Anxiety में बहुत हेल्पफुल है। मेरे खुद की Anxiety में इस Nadishodhan Pranayama से मेरे लिए एक लाइफ सेवर का काम किया है उसने, ठीक है। इसको अनुलोम विलोम प्राणायाम भी बोलते हैं या फिर alternatenostrilbreathing भी बोलते हैं इसको, ठीक है। तो कैसा है, पहले थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। हमारा बॉडी बहत्तर हज़ार नाड़ियों से भरा है, ठीक है। एक वायरिंग है अंदर, ठीक है, फिजिकल वायरिंग नहीं, एनर्जेटिक वायरिंग है। इस वायरिंग के थ्रू प्राण शक्ति हमारे पूरे शरीर में फ्लो करती है, ठीक है। तो जो स्ट्रेस और Anxiety हम दिन भर में लेते हैं एनवायरनमेंट से, हमारे रॉन्ग थिंकिंग प्रोसेसेस से, ठीक है, स्ट्रेस बिल्डअप होता है हमारे अंदर। तो ये क्या करती है, ये सिर्फ ये प्रोसेस करने से ये पूरे बहत्तर हज़ार नाड़ियों की शुद्धि होती है, ठीक है। तो आप सोचो कितना प्रेशियस नॉलेज है ये कि सिर्फ ये प्रोसेस करने से हमारा पूरा नाड़ी सिस्टम शुद्ध हो जाता है। तो Anxiety एक एनर्जी है, इट इज़ एनर्जी जो क्लॉग हो जाती है हमारे इस सिस्टम में, ठीक है। तो इसको हम निकालने के लिए बहुत ही जेंटल और बहुत ही अच्छा ये वे है, बहुत ही पावरफुल वे है। तो इसको कैसे करना है वो समझ लेते हैं, ठीक है। अपने को क्या करना है कि ये बैठ के करना है, पेट थोड़ा खाली रहना चाहिए, भरे हुए पेट के साथ आप ये नहीं कर सकते हो। तो जैसे आपने खाना खाया तो दो, दो घंटे का गैप कर लो, ठीक है। खाना खाने और ये करने में दो घंटे का, दो ढाई घंटे का गैप होना चाहिए, ठीक है। बेस्ट कि अगर आप खाली पेट कर सको तो अब तो बेस्ट है, अदरवाइज भी थोड़ा गैप होना चाहिए दो घंटे का। अच्छा, आपका जब आप बैठते हो तो आपका कमर सीधी होनी चाहिए, मतलब ऐसे, मतलब it should be like this, मतलब बैक आर्क होनी चाहिए, जैसे धनुष की तरह है ना, थोड़ा बैक, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन भी नहीं डालना है बैक पे। अगर बहुत एकदम आप स्ट्रेट नहीं कर पाओ तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट ट्राई करो जितना बैक स्ट्रेट होना चाहिए, शोल्डर्स रिलैक्स हो, ठीक है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेन नहीं करना अपने आप को। ये करके अब हमको क्या करना है, ये पहले दो उंगलियां जो हैं, पहले दो उंगलियों को आप, आपका जो भी राइट हैंडेड हो तो राइट हैंड से या लेफ्ट हैंडेड तो लेफ्ट हैंड से, जैसे भी, पहले दो उंगलियों को अपने थर्ड आई पे रख लो, ठीक है। यहाँ पे थर्ड आई पे रख लिया इधर, फिर ये आपका थंब और आपका थर्ड जो रिंग फिंगर है उससे आप नॉस्ट्रल्स को क्लोज ओपन करते हो। देखो लॉजिक बहुत सिंपल है, इसमें आपको एक बार में एक ही नॉस्ट्रल से सांस लेना है, ठीक है, या सांस छोड़ना, एक ही नॉस्ट्रल से, एक ही नॉस्ट्रल खुला रहेगा एक, एक टाइम में, ठीक है। तो कैसे करना है, मैंने ऐसे कर लिया, ठीक है। पहले दो तीन क्लेंजिंग ब्रेथ्स ले लो, डीप ब्रेथ्स ले लो, ताकि जो stress you know clogged up है वो पहले निकल जाए, ठीक है। दो तीन, दो तीन डीप ब्रेथ्स ले लो। अब ये आपने कर लिया, अब आपको क्या करना है, अपना लेफ्ट, लेफ्ट नॉस्ट्रल को बंद कर दो, राइट, राइट नॉस्ट्रल से एट काउंट तक सांस लेना है, ठीक है। जितना धीरे इस ब्रीथिंग को करोगे उतना उसका बेनिफिट ज़्यादा अच्छा आएगा, ठीक है। आपसे एट काउंट नहीं होता कोई बात नहीं, छः काउंट कर लो, छः काउंट नहीं होता चार काउंट कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं। दस काउंट होता है दस काउंट कर लो, ओवर एग्जर्ट अपने को नहीं करना है, ठीक है। अच्छा, अब जब आप, अ, ट्राई करो, अगर एट काउंट इनहेल से ले रहे हो तो एक्सहेल भी एट काउंट करो, या एट काउंट करो, या फिर एट काउंट से ज़्यादा एक्सहेल कर सकते हो तो ज़्यादा करो, ठीक है। जैसे एट काउंट इन और एट काउंट एक्सहेल वो भी ठीक है, सिक्स काउंट इन और टेन काउंट एक्सहेल वो भी ठीक है, ठीक है। तो जैसे आपको सही लगे, बट ट्राई करो एक्सहेल इनहेल जितना हो या इनहेल से ज़्यादा हो सके तो बेटर है, ठीक है। अच्छा, अभी देखो जैसे मैंने पहले मैं स्टार्ट कैसे करता हूँ, ये दोनों हाथ रख दिए इधर, ठीक है। आप I think I hope so मेरे को ऐसे देख पा रहे हो बराबर, ठीक है। अभी मैंने लेफ्ट नॉस्ट्रिल अपने रिंग फिंगर से बंद कर दिया है, राइट नॉस्ट्रिल से मैं एट काउंट तक सांस लूँगा। अब मैं राइट नॉस्ट्रिल को बंद कर दूंगा अपने थंब से और लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस छोड़ूंगा एट काउंट तक। अब मैं वापस लेफ्ट नॉस्ट्रिल से ही सांस लूंगा और लेफ्ट नॉस्ट्रिल बंद करके राइट नॉस्ट्रिल से सांस छोड़ूंगा। तो ये हो गया आपका एक राउंड, ठीक है। सांस राइट नॉस्ट्रिल से सांस अंदर, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस बाहर, लेफ्ट नॉस्ट्रिल से सांस अंदर, राइट राइट नॉस्ट्रिल से सांस बाहर। ये हो गया एक राउंड। ऐसे आप दस राउंड करो, ठीक है। दस राउंड नहीं हो सके तो पाँच राउंड करो। आप ये करोगे तो आपको बहुत रिलैक्स्ड लगेगा, ठीक है। जैसे आप करोगे आपको बहुत रिलैक्स लगेगा। लेफ्ट ब्रेन राइट ब्रेन जो है, दोनों ब्रेन हेमिस्फीयर्स की बैलेंसिंग होती है। ये एंग्जाइटी में बहुत हेल्पफुल है, ठीक है। और पूरा आपका नाड़ी सिस्टम शुद्ध हो जाता है। तो जब भी आप स्ट्रेसफुल सिचुएशन में हो, एंग्जाइटी में हो, आप ये कर सकते हो। और डेली बेसिस पे भी सुबह शाम जैसे आप मेडिटेशन करने बैठते हो तो मेडिटेशन करने से पहले नाड़ी शोधन कर लो थोड़ी देर, फिर मेडिटेशन कर लो, ठीक है। तो जि, जितने बार दिन में आपको एंग्जाइटी आए तो आप नाड़ी शोधन कर सकते हो अपना, पांच राउंड कर लो और देखो कि मेरी एंग्जाइटी पहले पहले कितनी थी, ज़ीरो से टेन काउंट पे पहले मेजर कर लो कि अच्छा पहले सेवन पे थी, अभी मेडिटेशन नाड़ी शोधन करके थ्री या फोर पे आ गई है, ठीक है। तो ये बहुत बहुत पावरफुल है, तो आप इसको प्लीज़ प्रैक्टिस करो। और आपको कोई भी इसमें क्वेश्चन हो, मैं अगर कुछ भी एक्सप्लेन बराबर नहीं कर पाया हूँ, कुछ छूट गया हो, तो आप प्लीज़ कमेंट्स में मेंशन करो, मैं आपको उसका रिप्लाई दूंगा। तो ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत थैंक यू, धन्यवाद, थैंक यू सो मच.